नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को आठ ऐसे आहारों के बारे में बताऊंगा जो आप लोगों की धमनियों की जो क्लॉग्ड धमनियां हैं उनको क्लीन करने में आप लोगों की हेल्प कर सकती हैं। तो ये सभी फूड्स आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। कौन-कौन से फूड्स हैं उनके बारे में सभी में बात करेंगे। जो Arteries होती है, हमारी जो धमनियाँ होती हैं, वो ब्लड वेसल्स को, या हम लोग कहें कि जो खून की जो धमनियाँ होती हैं उनमें ब्लड ले जाकर साथ में ऑक्सीजन भी सभी अंगों तक पहुंचाती हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इनमें क्लॉग्ड ना हो, ये धमनियाँ जो है Arteries जो है वो क्लॉग्ड ना हो, और अगर ये स्वस्थ होंगी तो ही आप लोगों का हृदय जो है वो अच्छा होगा। क्योंकि अगर धमनियों में cholesterol जमा नहीं होगा तो आप लोगों को ब्लड फ्लो जो है आप लोगों की हर जगह सही रहेगा। ये नॉर्मल Arteries है और ये नैरोइंग ऑफ Arteries है जिसमें प्लाक जो है वो जम चुका है और आप लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है अगर प्लाक जो है आप लोगों की धमनियों को नैरो कर देता है तो इससे आप लोगों को टाइटनेस और पेन चेस्ट भी हो सकता है, ब्लॉक्ड हो सकती है आप लोगों की कॉर्नरी Arteries. और अगर आप लोगों की कॉर्नरी Arteries जो है वो ब्लॉक्ड हो चुकी होती है तो इसमें आप लोगों को सांस लेने में समस्या आ सकती है या आप लोगों को जल्दी पसीने आ सकते हैं, Heart attack जैसी प्रॉब्लम्स जो है आप लोगों को फेस करनी पड़ सकती है। तो ऐसी प्रॉब्लम्स आप लोगों को ना फेस करने पड़े, इसके लिए आप लोगों को ultimate health and home remedies आठ ऐसे आहारों के बारे में आज बताने वाला है जिससे आप लोग जो हैं Heart attack जैसी प्रॉब्लम से बच सकते हैं, तो प्रिवेंट कर सकते हैं। हम लोग ये कहेंगे कि अगर आप लोग इन आहारों का सेवन करें तो आप लोग जो है Heart attack जैसी प्रॉब्लम से बच सकते हैं। लेकिन सब्सक्राइब करना ना भूलिए चैनल को, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहला आता है फ़िश। जो लोग शाकाहारी नहीं हैं यानी कि मांसाहारी हैं वो लोग फ़िश का इस्तेमाल कर सकते हैं। मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। इस प्रकार का एसिड ब्लड cholesterol को कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, जो कि रुकी हुई Arteries को ठीक करता है। और जो महिलाएं लगातार फैटी फिश का इस्तेमाल करती हैं उनका हृदय अच्छा रहता है। खासकर फैटी फिश में आप लोग जो है मैकेरल है, सैल्मन है, ऐसी मछलियों का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर हों। और स्वादिष्ट बनाने के लिए आप लोग इन पर नींबू डाल सकते हैं, इनको रोस्टेड कर सकते हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा लजीज होगी। अब बात करते हैं हम लोग दूसरे फ्रूट की, जो कि है सिट्रस फ्रूट यानी कि खट्टे आहार। तो जो खट्टे आहार यानी विटामिन सी युक्त साइट्रस फ्रूट का इस्तेमाल करने से सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कम होता है। जो आहार विस्कस फाइबर रखते हैं यानी कि साइट्रस फ्रूट जो है वो विस्कस फाइबर रखते हैं, वो आहार धमनियों को प्रोटेक्ट करते हैं और क्लॉगिंग होने से बचाते हैं। क्लॉगिंग का मतलब है जो धमनियों पर cholesterol जमा होता हो जाता है, जो धमनियों को रोकता है, वो जो है विटामिन सी यानी सिट्रस फ्रूट के सेवन से कम हो सकता है। नंबर तीसरे पर आता है आप, आप लोगों के पास वॉलनट यानी कि अखरोट।
अखरोट के सेवन से आप लोग जो हैं अपने हृदय को अच्छा रख सकते हैं। अखरोट के इस्तेमाल से धमनियों में फ्लेक्सिबिलिटी आती है। जो लोग उच्च मात्रा में हाई सैचुरेटेड फैट का इस्तेमाल करते हैं खाने में, उनको रोज़ कुछ ना कुछ अखरोट जो है वो सेवन ज़रूर करना चाहिए। अखरोट के सेवन से आप लोगों की धमनियाँ जो है वो डैमेज होने से उनको बचाया जा सकता है। तो धमनियाँ धमनियाँ जो है यानी कि Arteries अगर आप लोगों की डैमेज हो जाती हैं तो आप लोगों के हृदय को बहुत भारी नुकसान जो है वो पहुँच, पहुँचता है। तो इससे अच्छा है कि अगर आप लोग जो हैं हृदय को अच्छा रखते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि Arteries को अच्छा रखा जाए, Arteries की जो क्लॉगिंग है उसे कम किया जाए, Arteries की जो सूजन होती है उसको कम किया जाए। तो अगर उनमें फ्लेक्सिबिलिटी लानी है तो आप लोग अखरोट खा सकते हैं। अखरोट में भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स बहुत अच्छा मात्रा में होता है और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी आप लोगों की अखरोट में पाई जाती हैं। अखरोट का अगर आप लोग प्रतिदिन पाँच अखरोट रोज़ खा लेते हैं, सुबह सुबह उठकर अगर आप लोग अखरोट खाते हैं तो इसकी तो तुलना भी आप लोग नहीं कर सकते हैं। तो आप लोग मार्केट से जो ड्राई अखरोट आते हैं बिना छिलके के वो नहीं लाएं, छिलके वाले अखरोट लाएं, उनको तोड़ें और उसके बाद में आप लोग खाएं, तो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट यानी कि चौथे फूड की। इसका नाम है फ्लैक्सीड यानी कि अलसी के बीज। अलसी के बीजों से सभी जो हैं वो वाकिफ़ हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी वाकिफ़ हैं। यदि आप अलसी के बारे में नहीं जानते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम का है। अलसी का इस्तेमाल प्राइमरी और सेकेंडरी कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में किया जाता है। अलसी के अंदर fibre, omega three fatty acid और फाइटोएस्ट्रोजन होते हैं जो हृदय का स्वास्थ्य का जो देखभाल है वो बहुत अच्छी तरीके से कर लेते हैं। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि अलसी का इस्तेमाल आप लोग कैसे करें। अगर आप लोग दही खाते हैं तो आप लोग जो हैं अलसी का बुरादा बना लीजिए, उसको तवे पे सर जो है गर्म कर लीजिए, रोस्टेड कर लीजिए, उसके बाद में उसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस लीजिए। उसके बाद में दही पर आप लोग एक चुटकी डालकर खा सकते हैं। आप लोग अलसी को भिगोकर खा सकते हैं सुबह सुबह, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है हृदय के लिए। तो इसमें आप लोगों को न्यूट्रेंट भी मिल जाते हैं, साथ में आप लोगों का खाना भी ये कंज्यूमेबल हो जाता है। तो स्नैक्स के रूप में भी आप लोग अलसी को खा सकते हैं। नेक्स्ट फ्रूट आप लोगों के पास है, जो नेक्स्ट आहार आप लोगों के पास है वो है टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी में आप लोग कह सकते हैं कि हल्दी जो है वो हृदय की दोस्त होती है एक तरीके से। हल्दी में करक्यूमिन पाया जाता आप लोगों को पता है। ये एक ऐसा कंपाउंड है करक्यूमिन जो कि आप लोगों के ब्लड वेसल्स को नैरो होने से बचा सकता है, या हम लोग कहें कि आप लोगों की जो क्लॉगिंग है उसको दूर कर सकता है, क्योंकि ये खून को पतला करता है पहली बात, और इसमें ऐसी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो आप लोगों की जो क्लॉगिंग होती है उसको कम करने में आप लोगों की बहुत अधिक मदद कर सकती है। हल्दी का दूध भी लोग बहुत बार पीते हैं और हमारी प्राचीन सभ्यता में अगर हम लोग देखें तो किसी भी चोट को भरने के लिए हल्दी का इस्तेमाल किया करते थे। या हम लोग कहें कि अगर आप लोगों को दिक्कत आ रही है सांस लेने में या आप लोगों के कफ जमने की समस्या है तो आप लोग हल्दी का इस्तेमाल कर सकते थे। इसमें आप लोग ये कह सकते हैं कि हल्दी जो है वो आप लोगों को सर्दियां चल रही हैं तो उसमें आप लोग ज़रूर हल्दी का इस्तेमाल करें। दूध में कर सकते हैं आप लोग। स्पाइसेस के रूप में हल्दी का इस्तेमाल तो करते ही आते हैं। हमारे हर घर में स्पाइसेस में सब्जियां जब भी बनती हैं तो उसमें हल्दी तो डलते ही है। तो अगर आप लोग दूध में कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करेंगे तो उसे बहुत, जिसे हम लोग आम्या हल्दी भी बोलते हैं, उसका इस्तेमाल भी आप लोग करेंगे तो भी आप लोगों के जोड़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है हल्दी। नेक्स्ट आप लोगों के लिए फूड है ग्रीन टी। ये फूड जो है एक्चुअली में इसमें बहुत अच्छी मात्रा में एक ऐसा कंपाउंड पाया जाता है जो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। कुछ अध्ययनों के अंदर यह पाया गया है कि जो लोग ग्रीन टी का सेवन करते हैं उनमें बहुत कम हृदय से संबंधित समस्या पाई जाती है। अगर आप लोग दिन में तीन से चार कप जो है साधारण टी के पीते हैं तो उसकी जगह आप लोग अगर ग्रीन टी का इस्तेमाल में लेने लग जाएंगे तो 26% आप लोग जो हैं कह सकते हैं कि आप लोग जो है हृदय की समस्याओं से बच सकते हैं। अगर आप लोग एक कप भी डेली का पी लेते हैं तो आप लोग 16% तक आप लोग कह सकते हैं कि आप लोग हृदय की समस्याओं से बच सकते हैं। तो क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है प्रचुर मात्रा में और पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है और वो एंटीऑक्सीडेंट आप लोगों की धमनियों को प्रोटेक्ट करता है, डैमेज होने से प्रोटेक्ट करता है, फ्री रेडिकल डैमेज होने से बचाता है। तो आप लोगों को ग्रीन टी का सेवन भी आप लोगों को करना चाहिए। नेक्स्ट आप लोगों के पास है जो नेक्स्ट फूड है वो है सिनामन। सिनामन यानी कि आप लोगों के पास बोल सकते हैं दालचीनी। ये जो दालचीनी है एक्चुअली में सिनामन, ये बहुत सी दवाइयों में काम आने वाली एक औषधि है। मैं आपको प्रचुर मात्रा में एंटी, इसमें आप लोगों को प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट मिलता है, एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। टाइप टू डायबिटीज़ वाले लोगों में ग्लूकोज लेवल को ठीक करता है और लिपिड को भी अच्छा रखता है। यह cholesterol के लेवल को कम करने में मदद करता है। तो कितने फ़ायदे जो है आप लोगों को सिनामन के भी होते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि जो एंशियंट हमारी औषधियाँ हैं हमारे आयुर्वेद में, वो हमारी कहीं ना कहीं किसी न किसी बीमारी को होने से बचाती हैं। तो आप लोग ये कह सकते हैं कि आप लोगों को अगर आप लोगों को अब बहुत ज़्यादा फास्ट फूड आप लोगों ने खा लिया है, ट्रांसफैट युक्त भोजन आप लोगों ने खा लिया है, बहुत चर्बी आप लोगों ने चढ़ा ली है, आप आप लोगों को हृदय से संबंधित समस्याओं से खतरा है, तो आप लोग जो हैं ऐसे फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, सिनामन जैसे फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं जो टाइप टू डायबिटीज़ होने से भी आप लोगों को बचा सकते हैं। आ, अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट फ्रूट की, जो कि है लास्ट एट फूड। इसका नाम है आप लोगों का पोमोग्रेनेट यानी कि अनार। अनार देखिए आप लोगों का दवाइयाँ तो अनार की बहुत सारी बनती हैं, अनार आप लोगों के पूरी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अनार में बहुत से पैथोलॉजिकल चेंजेस लाती है हृदय से संबंधित बीमारियों में, जैसे कि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को अनार कम करने में बहुत अधिक मदद करती है। नाइट्रिक ऑक्साइड के लेवल को भी बनाए रखने में जो अनार है वो बहुत अधिक मदद करती है। तो अनार का जूस पीने से अगर आप लोग अनार खाते हैं या अनार का जूस पीते हैं तो आप लोगों को हेल्दी रखती है अनार और साथ ही आप लोगों की ब्यूटी का भी देखभाल करती है अनार। तो अगर हृदय से संबंधित बीमारियाँ हैं तो अनार आप लोग इस्तेमाल में ले सकते हैं। इनमें से कोई भी फ्रूट अगर आप लोग इस्तेमाल में लेंगे तो आप लोगों का हृदय जो है वो अच्छा रहेगा। आप लोगों की जो Arteries हैं, आप लोगों की जो Arteries में क्लॉक्ड Arteries हैं वो साफ़ रहेंगी, धमनियाँ साफ़ रहेंगी, प्रोटेक्ट रहेंगी, डैमेज होने से बची रहेंगी। तो ये सभी फूड खाइए, धमनियों को बचाइए, धमनियों को क्लीन कीजिए। जो Arteries आप लोगों की भरी पड़ी हैं, कोलैक्ड हैं, उनको आप लोग बचा सकते हैं इन आहारों की मदद से। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और साथ ही इस वीडियो को आप लोग शेयर कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप पे, अपने इंस्टाग्राम पे, अपनी फेसबुक प्रोफाइल पे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।